अयोध्या में प्रभु श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा हुई, लेकिन उस प्राण प्रतिष्ठा के बाद एक माँ सीता का मंदिर बहुत चर्चा में आ गया है। जी हाँ, उत्तराखंड का ये मंदिर है। कहा जाता है कि माता सीता के पुनर्जन्म का ये मंदिर है। अब इस मंदिर की पूरी गाथा क्या है, पूरी कहानी क्या है, इस वीडियो में हम आपको विस्तार पूर्वक बताने वाले हैं कि आखिर क्यों इस मंदिर की इतनी ज्यादा मान्यता मानी जाती है और क्यों कहा जाता है कि इस मंदिर में जब माता सीता ने श्राप दिया था रावण को, तो उस श्राप की वजह से ही रावण का अंत हुआ था। चलिए जानते हैं इस मंदिर की क्या है कहानी। आज हम आपको एक ऐसे मंदिर के बारे में बताने वाले हैं जो उत्तराखंड के चाई का मंदिर है और अयोध्या की वजह से ये और भी खास बन गया है। जी हाँ, यहाँ पर भी 21 जनवरी पर अखंड रामायण का पाठ शुरू हुआ था। इस मंदिर का संबंध माता सीता से बताया जाता है। मान्यता है कि जो कभी भी सच्चे मन से यहाँ पर पूजा अर्चना करता है उसकी सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। आइए आपको इस मंदिर के बारे में बताते हैं। उत्तराखंड के चाय गांव में माता सीता का बहुत पुराना मंदिर है और यहाँ माता सीता की पूजा वेदवती कन्या के रूप में की जाती है। मान्यता है कि वेदवती ही माता सीता का पुनर्जन्म है। यहाँ वेदवती की पूजा सफेद पत्थर की शिला के रूप में की जाती है। मंदिर के पुजारी रघुनंदन बताते हैं कि वेदवती माता लक्ष्मी का ही अवतार थी और उनका जन्म राजा कुशध्वज और मालावती के यहाँ हुआ था। अपने जन्म से कुछ समय बाद ही वेदवती को वेदों का ज्ञान प्राप्त होना शुरू हो गया था, इसलिए इनका नाम वेदवती रखा गया था। वेदवती भगवान विष्णु की परम भक्त थी और जैसे जैसे वेदवती की उम्र बढ़ती गई, भगवान विष्णु के प्रति उनका प्रेम बढ़ता गया। वेदवती चाहती थी कि उनका भगवान विष्णु से विवाह हो, इसके लिए उन्होंने हिमालय पर तपस्या शुरू कर दी। एक दिन जब वेदवती ध्यान में लीन थी, तब उधर से गुजरते हुए लंकापति रावण की उन पर नजर पड़ी। उनकी सुंदरता पर मोहित रावण ने वेदवती को जबरदस्ती अपने साथ ले जाना चाहा। वेदवती की पवित्रता को भंग करने की कोशिश पर वेदवती ने रावण को श्राप दिया कि एक दिन उसकी वो मृत्यु का कारण बनेगी। बाद में स्वयं को रावण से बचाने के लिए वेदवती ने अग्नि में कूदकर खुद को भस्म कर लिया। वैसे ही मान्यता है कि वो रावण से खुद को बचाने के लिए पर्वत से कूद गई थी। रावण के कारण वेदवती अपने आराध्य भगवान विष्णु के पास नहीं जा सकी, उनकी तपस्या अधूरी रह गई। वेदवती का शाप खाली नहीं जाए, इसलिए उन्होंने मिथिला नरेश राजा जनक के यहाँ जन्म लिया। इस तरह से फिर रामायण शुरू हुई और माता सीता के रूप में वो खुद रावण के विनाश का कारण बनी। आपको ये भी बता दें कि ये सीता मंदिर बद्रीनाथ मंदिर समिति के तहत में आता है और इस समिति के जरिए ही इस मंदिर में पुजारी रखे जाते हैं। रघुनंदन अपने नाम के साथ जो डिमरी टाई लगाते हैं वो दरअसल उनका पद भी है। यहाँ पुजारी को डिमरी कहा जाता है। रघुनंदन बताते हैं कि बद्रीनाथ धाम के मुख्य पुजारी को रावल कहा जाता है और उन्हीं रावल की सहायता के लिए केरल के ओर से भी ब्राह्मण आए थे। तब आना जाना इतना आसान नहीं था, तो ब्राह्मण कर्ण प्रयाग के डीमर गांव में बस गए थे। उस जगह की वजह से ही उन्हें डिमरी नाम मिल गया। फिलहाल तो उनकी आबादी कई गांवों में फैल चुकी है। रघुनंदन खुद जोशीमठ के रवि ग्राम के रहने वाले हैं। जोशीमठ के ऊपर जितने भी मंदिर हैं उन सभी में डिमरी ब्राह्मणों की तैनाती होती है। आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें जरूर बताइएगा और आप इसी तरह की खबरों के लिए देखते रहिए Reporter Ji.